हेलो, मैं MishraClasses की तरफ से मिश्रा सर बोल रहा हूँ और सभी को गुड मॉर्निंग। कैसे हो तुम लोग? और जैसा कि तुम्हें मालूम है, हर वीक का रिजल्ट पब्लिश करते हैं कि किस वीक के कौन से विजेता रहे हैं। तो मंडे टू सैटरडे तक के विजेता हमने घोषित कर दिया है, जिसका वीडियो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। और वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक जरूर देखें और इसका फ़ायदा आप उठाएं, क्योंकि MishraClasses की तरफ से दो सीरीज चलाई जा रही, एक Master Series और दूसरी Challenger Series चलाई जा रही है। Master Series में पूरी बायो से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एमसीक्यू ही कराते हैं और ये 12 टू 1 पीएम पर चलती है। और शाम को Challenger Series चलती है, ये 7 टू 8 पीएम पर चलती है। इसमें चैप्टर वाइज एमसीक्यू कराए जाते हैं और दोनों सीरीज़ लाइव हैं और दोनों सीरीज़ फ्री ऑफ कास्ट हैं। और नीट के बच्चों के लिए ये दोनों सीरीज़ बहुत बड़ा फ़ायदा पहुंचाएंगी। अगर नीट के बच्चे इन दोनों सीरीज़ को ज्वाइन करते हैं तो नीट के अंदर बहुत बढ़िया स्कोर गेन करेंगे और हर वीक अपनी परफॉर्मेंस देखने का मौका भी मिलेगा। आपकी पढ़ाई कैसी चलती है, कम है या ज़्यादा है, हर चीज़ ओपन हो जाती है इन सीरीज़ को ज्वाइन करने से, क्योंकि पूरी वीक का आपका परिणाम संडे को घोषित किया जाता है, जैसा कि मैंने घोषित किया है। इस वीक के देखिए क्या-क्या थे। इस वीक में सबसे पहले <clears throat> 8 फरवरी मंडे को Master Series हुई थी और Master Series की विजेता बुशरा इजाज रही थी। उसके बाद में शाम को Challenger Series चली। Challenger Series की विजेता रश्मि झा रही है। और उसके बाद दूसरे दिन ट्यूसडे को 9 फरवरी को Master Series आई, फिर से बुशरा इजाज ने विनर बनी। और उसके बाद में Challenger Series शाम को फिर बुशरा इजाज चैंपियन बनी। फिर उसके बाद 10 तारीख वेडनेसडे को Master Series 12 से 1 चली, इसमें फिर से बुशरा इजाज चैंपियन बनी। शाम को Challenger Series चली, उसमें भी बुशरा इजाज चैंपियन बनी। फिर अगले दिन 11 फरवरी को थर्सडे को Master Series 12 से 1 जो चलती है, उसमें सिमरन हैरानी चैंपियन बनी थी और शाम को Challenger Series चलती है, थर्सडे को इसमें स्नेहल पांडे और बुशरा एजाज संयुक्त रूप से, कॉमन रूप से, क्योंकि टाई हुआ था स्कोर, इसलिए दोनों को चैंपियन घोषित किया गया, स्नेहल पांडे और बुशरा एजाज। और फिर उसके बाद 12 फरवरी को फ्राइडे Master Series आई, उसमें बुशरा एजाज फिर से चैंपियन बनी। और फिर शाम को 12 फरवरी को ही फ्राइडे को CHALLENGER SERIES चलती है, इसमें फरहा हसन ने बाजी मारी और चैंपियन बनी। और उसके बाद 13 फरवरी को सैटरडे Master Series 12 से 1 में स्नेहल पांडे और नीता चोपड़ा संयुक्त रूप से विनर बनी, क्योंकि दोनों के मार्क बराबर थे, तो स्नेहल पांडे और नीता चोपड़ा चैंपियन बनी थी। और 12 तारीख को शाम को, सॉरी 13 तारीख शाम को सैटरडे जब CHALLENGER SERIES आई तो बुशरा एजाज ने बारी <clears throat> बाजी मारी और ये चैंपियन बनी। तो जितने भी चैंपियन बने हैं इस वीक के, उनको, उनको बहुत, उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी प्रकार से आगे बढ़ते रहें, पढ़ते रहें और वीकली अपनी परफॉर्मेंस को देखते रहें कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी है, क्योंकि यहाँ पर जो बच्चे टेस्ट दे रहे हैं वो लगभग लगभग सभी बच्चों के 500 के आसपास नंबर हैं और एक अच्छा टफ कंपटीशन आपको देखने को मिल सकता है। और जितना टफ, जितने अच्छे बच्चों के बीच में आप कंपटीशन दोगे, आपको अपनी प्रतिभा निखारने का उतना तगड़ा मौका मिलेगा। तो जितने भी बच्चे अटैच हैं, बहुत ही अच्छे बच्चे हैं, एक से एक टैलेंटेड बच्चे हैं। अगर जो वास्तव में अपनी प्रिपरेशन को देखना चाहते हो तो MishraClasses की ये दोनों सीरीज़, Master Series जो दोपहर में 12 से 1 लाइव चलती है, CHALLENGER SERIES जो शाम को 7 से 8 लाइव क्लास चलती है, इनको ज्वाइन करिए और अपनी परफॉर्मेंस को देखें और उसी हिसाब से आप अपनी तैयारी करें, जुटे। कितना आप कम स्कोर गेन कर रहे हो, कितना ज़्यादा स्कोर गेन कर रहे हो, आपकी सही सही पोजीशन का आकलन हो जाएगा। जिस तरीके से NEET में पेपर आता है, ठीक उसी पैटर्न पर ये दोनों टेस्ट सीरीज़ कराई जा रही हैं। और जितने भी क्वेश्चंस हैं ये टोटल एनसीईआरटी बुक पर बेस्ड हैं और NEET एग्जामिनेशन में भी एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन आते हैं। तो मंडे टू सैटरडे तक के विजेता आपके सामने हैं बुशरा एजाज, रश्मि झा, फिर बुशरा एजाज, बुशरा एजाज, बुशरा एजाज, बुशरा एजाज, सिमरन हैरानी, स्नेहल पांडे, बुशरा एजाज, बुशरा एजाज, अरफा हसन, स्नेहल पांडे, नीता चोपड़ा और बुशरा एजाज। ये वीक के चैंपियन रहे हैं और ये बहुत अच्छे प्लेयर हैं। अगर तुमको इन लोगों से टक्कर लेनी है तो आप आइए और इसमें कोई पैसा नहीं लगता है, फ्री ऑफ कास्ट दोनों सीरीज हैं। और अगर ये प्लानिंग मेरी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर कर लीजिए। Thank you.